हेलो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे itihas का लेसन नंबर एक, Saraswati_Sindhu_Sabhyata. वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस सत्र में हिस्ट्री पार्ट को बदल दिया गया है और आज हम इस Saraswati_Sindhu_Sabhyata के नगरों, लोगों के सामाजिक, आर्थिक, धार्मिक आदि जीवन के बारे में और इस सभ्यता के विस्तार व पतन के बारे में पढ़ेंगे। इस सभ्यता की भवन निर्माण शैली, सांस्कृतिक जीवन व गलियों, सड़कों और लिपि के बारे में जानेंगे। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि यदि आपने मेरा चैनल, जिसका नाम Economic Analysis With Ashwani Kumar Gupta है, को सब्सक्राइब नहीं किया, उसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और साथ दिए बेल आइकन बटन को दबाना ना भूलें, ताकि मेरे नए नए नोटिफिकेशन, नए नए वीडियो आप तक समय समय पर पहुंचते रहें। तो वीडियो शुरू करते हैं। इसमें प्रश्न आता है, Saraswati_Sindhu_Sabhyata के नामकरण पर टिप्पणी करें। दूसरा प्रश्न पढ़ेंगे, Saraswati_Sindhu_Sabhyata का तकनीकी ज्ञान किस प्रकार का था। तीसरा, Saraswati_Sindhu_Sabhyata के अधीन कला के विकास का संक्षिप्त वर्णन करो। चौथा प्रश्न, Saraswati_Sindhu_Sabhyata की नगर योजना में सड़कों व गलियों की व्यवस्था कैसी थी। नेक्स्ट प्रश्न, Saraswati_Sindhu_Sabhyata की लिपि के बारे में, लोगों के जीवन में योग के महत्व के बारे में, Saraswati_Sindhu_Sabhyata के लोगों के सामाजिक जीवन पर के बारे में आप हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो पढ़ते हैं पहला प्रश्न, Saraswati_Sindhu_Sabhyata के नामकरण पर टिप्पणी करें। उत्तर में आता है, सरस्वती सरस्वती और sindhu नदियों का क्षेत्र बहुत उपजाऊ था। इसी मैदान में सबसे पहले सभ्यता का जन्म हुआ। इस सभ्यता के बहुत सारे स्थान सरस्वती और sindhu नदियों के किनारे पर मिलने के कारण इस सभ्यता का नाम Saraswati_Sindhu_Sabhyata पड़ा। इस सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता व sindhu सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। दूसरा प्रश्न आता है, Saraswati_Sindhu_Sabhyata का तकनीकी ज्ञान किस प्रकार का था। तो इसका उत्तर देखते हैं। Saraswati_Sindhu_Sabhyata से मिले अवशेषों से उस काल के तकनीकी ज्ञान के बारे में जानकारी मिलती है। यहाँ के लोगों ने मिट्टी के बर्तन, आभूषण बनाने, हाथी दांत का काम करने, भवन निर्माण करने, कपड़ा बुनने आदि अनेक शिल्पों में विशेष उन्नति की थी। सोने चांदी के आभूषण व मनके धातु कला की टेक्निकी व बर्तनों पर फूल पत्तियों को बनाने का टेक्निकी में निपुणता के उदाहरण मिलते हैं। मतलब कि जो भवन निर्माण कला, कपड़ा बुनना की कला, शिल्पों के बारे में और सोने चांदी के जो आभूषण बनते हैं, बनते थे, मन के धातु कला की टेक्निकी और जो बर्तनों पर फूल पत्तियां बनती थी, उन टेक्निकों का वे Saraswati Sindhu sabhyata के लोग बहुत ही इस काम में बहुत निपुण थे। तीसरा प्रश्न आता है, Saraswati Sindhu sabhyata के अधीन कला के विकास का संक्षिप्त वर्णन करो। तो उत्तर आता है, सरस्वती, Saraswati Sindhu sabhyata के लोगों ने विभिन्न कलाओं में बहुत विकास किया था। वे भवन निर्माण, सुंदर आभूषण बनाने, पक्की मिट्टी के बर्तन बनाने, मोहरें बनाने व धातु की मूर्तियां बनाने में निपुण थे। मोहनजोदड़ो से प्राप्त कांस्य की मूर्तियां और मोहरों पर भिन्न भिन्न प्रकार के चित्र खुदे हुए थे। सोने चांदी व कीमती पत्थरों से आभूषण बनाए जाते थे। अगला प्रश्न आता है, सरस्वती, Saraswati Sindhu sabhyata की नगर योजना में सड़कों व गलियों की व्यवस्था कैसी थी? तो उत्तर में आता है, Saraswati Sindhu sabhyata की नगर योजना में सड़कों व गलियों का विशेष स्थान था। इस सभ्यता की मुख्य सड़कें 9.15 मीटर चौड़ी और गलियां 3 मीटर चौड़ी थी। कालीबंगा, मिथातल आदि की सड़कें चौड़ी थी, परंतु सड़कें कच्ची थी। साफ सफाई का ध्यान रखा जाता था। अगला प्रश्न आता है, सरस्वती, Saraswati Sindhu sabhyata की लिपि के बारे में बताओ। Saraswati Sindhu sabhyata के लोग लेखन कला व लिपि का ज्ञान रखते थे, परंतु उनकी लिपि अभी तक पढ़ी नहीं जा सक-, सकी है। माना जाता है कि यह लिपि चित्र संकेत लिपि है, मतलब चित्र छपे हुए हैं, उनको देख करके हम अनुमान लगाते हैं भी ये क्या कही जा रही है बात, जो दाईं से बाईं ओर लिखी जाती थी, जैसे उर्दू लिखी जाती है दाईं से बाईं की ओर। इसे कुल तीन सौ छियानवे चिन्ह मिले हैं। पुरातत्वविद श्री वी कृष्ण राव ने कहा है कि उसने शिव पशुपति नामक लिपि को पढ़ लिया है, परंतु अभी लिपि को पढ़ने का रहस्य बना हुआ है। अभी तक कोई भी उस लिपि को नहीं पढ़ सका। जैसे हमारे हिंदी की देवनागरी है, पंजाबी की गुरमुखी है, तो इसी प्रकार से उस समय की जो लिपि थी वो अभी तक किसी भी कोई भी पुरातत्वविद उसको नहीं पढ़ सका है। तो नेक्स्ट प्रश्न आते हैं, Saraswati Sindhu sabhyata के लोगों के जीवन में योग के महत्व का वर्णन करो। तो इसका उत्तर देखते हैं। Saraswati_Sindhu_Sabhyata के लोगों के बीच योग का बहुत महत्व रहा है। मोहनजोदड़ो से प्राप्त मोहर पर एक पुरुष की पद्मासन में बैठे हुए मूर्ति है। एक अन्य मोहर पर आधी खुली हुई आंखें नाक के अगले भाग पर दिखाई गई है। कुछ मोहरों पर स्वास्तिक का चिन्ह भी दिखाई देता है। ये सभी बातें ये बताती है कि उस समय के लोग योग के बारे में बहुत जानते थे। तो नेक्स्ट प्रश्न आता है, Saraswati_Sindhu_Sabhyata में अंत्येष्टि संस्कार की तीन विधियों के नाम बताओ, समाधि क्षेत्र के विषय पर प्रकाश डालो। अंत्येष्टि संस्कार मतलब जब व्यक्ति मर जाता है तो उसका संस्कार कैसे किया जाता है, उसकी विधियां उस समय क्या थी। तो उत्तर में तीन विधियां निम्न प्रकार से थी। उस समय जो विधियां थी वो तीन प्रकार की थी। तो कौन कौन सी थी? नंबर एक पूर्ण समाधिकरण, नंबर दो आंशिक समाधिकरण और तीसरा दाह संस्कार। तो समाधि क्षेत्र क्या जाता है? Saraswati_Sindhu_Sabhyata में समाधि क्षेत्र नगरों से बाहर होते थे। इसके प्रमाण राखीगढ़ी, फरमाना और अन्य स्थलों पर मिलते हैं। शवों के सिर की दिशा उत्तर और पैरों की दिशा दक्षिण की ओर रखी जाती थी। अठारहवां प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न आता है, मोहनजोदड़ो में से किस प्रकार की मोहरें मिली है? Saraswati_Sindhu_Sabhyata में अनेक प्रकार की मोहरें प्राप्त हुई हैं। मोहनजोदड़ो से ही लगभग बारह सौ मोहरें प्राप्त हुई हैं। ये मोहरें पक्की मिट्टी की बनाई जाती थी। अनेक मोहरों पर बैल, हाथी, शेर, बाघ आदि के चित्र अंकित थे। कई मोहरों पर पूजे जाने वाले देवी देवताओं के चित्र अंकित होते थे। कई मोहरों पर उस समय के लिपि के चिन्ह थे जो पढ़े नहीं जा सके। अगला प्रश्न आता है, Saraswati_Sindhu_Sabhyata के लोगों के सामाजिक जीवन के बारे में वर्णन करो। हमने ये प्रश्न पहले भी पढ़ दिया है, लेकिन हम दोबारा से इस प्रश्न को पढ़ते हैं। Saraswati_Sindhu_Sabhyata के जो लोग थे उनका सामाजिक जीवन किस प्रकार का था? उत्तर देखते हैं इसमें। Saraswati_Sindhu_Sabhyata एक उच्च कोटि की नगरीय सभ्यता थी। यहाँ के लोग गेहूं, चावल, जौ, दही, सब्जियां, फल आदि का उपयोग करते थे। जैसे आजकल लोग हम, हम लोग गेहूं, चावल और सब्जियां आदि यूज करते हैं, उसी प्रकार से उस समय भी जो लोग थे वो गेहूं, चावल, जौ, दही आदि जो है प्रयोग में लाते थे। वे मसालेदार भोजन के बड़ी शौकीन थे। वे लोग सूती और ऊनी वस्त्र पहनते थे। पुरुष धोती पहनते थे, स्त्रियां लहंगे का प्रयोग करती थी। शहर के शरीर के ऊपरी भाग में ढीला कपड़ा पहनते थे। महिलाएं लंबे बालों के जूड़े व चोटियां बनाती थी। केश कटवाने का रिवाज भी था। पुरुष दाढ़ी व मूछ के अनेक नमूने बनाते थे। आभूषणों में मुख्य रूप से हार, अंगूठी, बालियां, कंगन आदि पहने जाते थे।
Saraswati_Sindhu_Sabhyata के लोग अधिकतर घर में खेले जाने वाले खेल जैसे शतरंज, जुआ, नाच गाना आदि से अपना मनोरंजन करते थे। तो ये थे आपके प्रश्न जिसमें हमने आपको बताया है कि Saraswati_Sindhu_Sabhyata के नगरों में लोगों का सामाजिक, आर्थिक, धार्मिक जीवन कैसा था। उस सभ्यता के विस्तार और पतन के बारे में हमने पढ़ा। इस सभ्यता की भवन निर्माण शैली, सांस्कृतिक जीवन, गलियों, सड़कों और लिपि के बारे में जाना। तो यदि आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया है तो आप इसको लाइक करें, शेयर करें और यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन बटन को दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरे नए नए नोटिफिकेशन मिलते रहें। धन्यवाद।